हमारे साथ जूरे रहने के लिए ग्यान ट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही इस बेल आइकन को दबाना मत भूलिए क्या आप भी अपने फोन में डाटा रौमिंग को ओन या ओफ करना चाहते हैं सो यहां पे अब हम अपने फोन पे हैं यहां पे आप देख सकते हैं सबसे पहले आप अपने फोन पे आजाईए और यहां पे इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम अपने फोन में डाटा रोमिंग को कैसे ओन या आफ कर सकते हैं सबसे पहले तो हम समझ लेते हैं कि data roaming जो है वो एनेबल हो जाता है वहां पर आपका सीम जो है उसे आपको data roaming में चलाना पड़ेगा अगर आप डाटा रॉमिंग में चलाएंगे सब्सक्राइब आपका रेका सीम वहां पर काम करेगा और data roaming में होता क्या है कि extra charges लगता है जैसे आप call करते हैं या फिर data इस्तमाल करते हैं तो उसके लिए आपको अलग से extra charge देना पड़ता है चलिए अब देख लेते हैं कि इसे हम active कैसे कर सकते हैं इसे हम on off कहां से कर सकते हैं तो इसके लिए आपको अपनी settings पर जाना है settings पर जाने के बाद sim card and mobile data का option उपर मिलेगा यहां पर क्लिक करना है यहां पर आपको जो भी सीम पर data roaming को on off करना है वहां पर आपको sim select करना है जिसे मैं idea select करता हूं और यहां पर आप देख सकते हैं data roaming का यहां पर एक option दिया हुआ हुआ है default यह disabled ही रहता है तो आप चाहें तो यहां से इसे enable कर सकते हैं तो यहां पर turn on पर करेंगे और यहां पर आप देख सकते हैं यह अब enable हो गया है अगर मैं इस sim को दूसरे state में लेके जाता हूं दूसरे राज में लेके जाऊंगा तो वहां पर क्या होगा कि हमारा data roaming है वह automatically on OWN हो जाएगा और मैं जो है data वहांभी इस्तमाल पाऊंगा तो यही फायदा है डाटा रोमिंग ओन्स इहांसे आप चाहिए तो इससे और भी हवापिस से कर सकते हैं इस तरह से आप जो है यहां से डाटा रोमिंग को ओन या ओफ कर सकते हैं